दोस्तों, आप विभिन्न प्रकार के कंपटीशन देते हैं, आरपीएससी हो या कहीं भी, और उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है। तो जब सीधे सीधे क्वेश्चन होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, सबको पता होता है इस तरह से एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग हो गई। मगर कुछ क्वेश्चन डिलीट हो जाते हैं, पाँच परसेंट, दस परसेंट, पिछली बार फर्स्ट ग्रेड एग्जाम में सत्रह क्वेश्चन डिलीट हुए। तब क्या होता है, उनके अंक कैसे जुड़ते हैं, तो किस तरह से निकालें, उसका जो फार्मूला है वो आपको अभी इस वीडियो में मिलेगा। आपके द्वारा कमेंट करके पूछा गया था कि डिलीट पर्सन जो है उनके फिर किस प्रकार से अंक जुड़ते हैं। कई विद्यार्थी सोचते हैं कि उनके सीधे ही अंक चले जाते हैं, क्या होता है। तो हम बात करते हैं, देखिए इस फार्मूले को। आप ये मान के चलो कि कुल प्रश्न सौ, हालांकि फर्स्ट ग्रेड का जो पेपर उसमें सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आते हैं, एक बार आप सौ मान के चलो, बहुत सारे एग्जाम्स में सौ भी आते हैं। तो मान लीजिए कुल सौ क्वेश्चन है, सौ प्रश्न है, और सामान्यतः प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होता है, तो दो सौ नंबर का पेपर आपने दिया, ठीक है। अब जब की आती है तो पता चला कि पाँच परसेंट तो डिलीट कर दिए, क्योंकि वो कोई गलत थे, भूल से दो ऑप्शन एक जैसे थे, जो भी हो, मान लीजिए पाँच डिलीट कर दिए। अब शेष कितने बचे, नाइन्टी फाइव परसेंट, पिचानवे ही बचे। तो पहले तो अलग फार्मूला होता था, डिलीट किए हुए को उसको बराबर कुछ बांटते थे, ऐसा कुछ था उसमें, मतलब उसमें करने वाले को तो फ़ायदा नहीं होता था, नहीं करने वाले को होता था, ऐसा था। अब जो फार्मूला पूरा वैज्ञानिक फार्मूला है। अब क्या होता है, आप ये मान के चलो कि आपके पेपर में पिचानवे ही प्रश्न आए, तो वो क्या करते हैं, पिचानवे क्वेश्चन को ही दो सौ का मान लेते हैं। तो अब नया अंक बार किस तरह से होगा, कुल प्रश्न 95 और कुल अंक 200, तो वो कैसे बनेगा, एक प्रश्न का अंक बार कितना हो जाएगा, दो सौ बटा पिचानवे, यानी एक प्रश्न पहले दो नंबर का था, अब उसके कुछ पॉइंट बढ़ गए, जैसे दो पॉइंट एक जीरो पाँच, ये संख्या आगे तक चलेगी ऐसे। तब कैलकुलेटर से वो पूरी संख्या को आप गुणा करोगे ना, तब आपके सटीक आएंगे, नहीं तो पॉइंटों में कुछ और फर्क आ जाएगा। तो आप एवरेज मान के चलो दो पॉइंट एक सौ पाँच या दो पॉइंट दस का हो गया, तो प्रश्न का अंक बार बढ़ गया ना। तो इसलिए क्या होता है, अभी हम और देखेंगे कि गलत हुए आपके तो कैसे आप निकालेंगे। तो इसलिए दोस्तों क्या होता है कि मेरिट ज़्यादा चली जाती है। जैसे मान लीजिए अब सत्रह परसेंट डिलीट हो गए थे पिछली बार के चित्र में से, तो लोगों के नंबर जैसे पहले मान लीजिए बन रहे थे अस्सी, फिर बन गए नब्बे, पिचानवे। क्यों? क्योंकि एक क्वेश्चन बढ़ गया, दो पॉइंट एक का हो गया इस तरह से। अब एक प्रश्न सही है तो आपके अंक बन रहे हैं दो पॉइंट एक जीरो पाँच। अब मान लीजिए आपके छिहत्तर प्रश्न सही हुए या आपके जितने भी सही होते हैं, तो आप उनको गुणा कर लो, छिहत्तर गुणा ये दो पॉइंट एक जीरो पाँच, तो ये आपके अंक बन रहे हैं इतने। एकदम सटीक निकालना है तो आप दो सौ में भाग दो, मोबाइल का कैलकुलेटर निकालो, दो सौ बटा पिचानवे करो, ये भाग फल आया जो भी पॉइंटों में, उसको सीधे गुणा कर दो आप छिहत्तर से, तो एकदम एक्यूरेट इधर आ जाएगा एक सौ उनसठ पॉइंट नौ आठ अंक। ठीक है, ये आपके इतने आ रहे हैं। अब गलत का देखते हैं। एक गलत उत्तर होता है तो बिना डिलीट पे तो वो होता है 200 में ज़ीरो पॉइंट छः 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 ऐसे। ठीक है, अब यहाँ क्या हुआ कि पाँच डिलीट हो गए, कम हो गए ना, पिचानवे परसेंट है, तो पॉइंट छः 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 से मत करो, आपने अंतर आ जाएगा। अब आपको करना है 200 में भाग दिया पिचानवे का, तो एक प्रश्न जो है वो कितने अंक का आ रहा था, पहले आ रहा था दो का, दो में हम तीन का भाग देते तो पॉइंट छः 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 आएगा। अब आ रहा है, अब अंक बार बढ़ गया ना पाँच डिलीट होने के बाद में, तो दो पॉइंट एक जीरो पाँच, और यहाँ मैंने आगे के अंक भी लिखे हैं, पूरे अंक इतने आ रहे थे कैलकुलेटर में। अब इनमें हम तीन का भाग देंगे, क्योंकि अब अब नया अंक बार तो ये है, अब उसका एक बट्टा तीन कटेगा ना, तो उसका एक बट्टा तीन कटेगा तो जीरो पॉइंट सात जीरो कटेगा। पहले ये कट रहा था तो अब ये भी ज़्यादा हो गया। अब मान लीजिए आपके तीन परसेंट गलत होते तो तो सीधा सा है कि आप एक परसेंट सही को उड़ा देते, जैसे मान लीजिए छिहत्तर है तो आप पिचहत्तर से कर लेते। अब ज़रूरी थोड़ी कि एकदम पूरा डाटा ही सही हो, नौ ही गलत हो, दस गलत हो गए, आठ गलत हो गए, तब आप कैसे निकालेंगे। मान लीजिए आपके आठ गलत हुए या जितने भी गलत होते हैं उनको आप जो नया ये गलत का अंक बार है ना नया, बस जीरो पॉइंट सात जीरो, फिर आगे ये एक सात पाँच चार इतना आया, ये आपके कैलकुलेटर में पूरा आया रहेगा, उसको आप कर लो गुणा आठ से कि भाई आपके आठ गलत हुए तो आपके कुल कितने अंक कटेंगे, पाँच पॉइंट छः एक चार ये। और एकदम एक्यूरेट निकालना है तो फिर आगे वो पूरे जो आएंगे ना ये आगे वाले ये, ये और निकालें। तो इसलिए दोस्तों आप मेरिट देखते हैं ना किस तरह से, जैसे मान लीजिए दो सौ पिचासी पॉइंट नाइन एट जीरो चार एक तीन, वो इस तरह से, तो ये डिलीट होने के वजह से जो है ये आंकड़ा और ज़्यादा जो है इस तरह से पेचीदा हो जाता है। फिर उस समय जो डीओबी है वो और ज़्यादा मायने रखती है। तो सीधा सा फार्मूला क्या है, कुल अंक बटा शेष प्रश्न, यानी कुल अंक है 200 या मान लीजिए 150, शेष प्रश्न कितने रहे डिलीट के बाद। अब डिलीट का तो आपको पता कब चलेगा, जब वो की जारी करेगी तभी पता लगेगा, अभी पता नहीं है। और नेगेटिव निकालने के लिए कुल अंक बटा शेष प्रश्न और जो भागफल आ रहा है उसमें तीन का भाग और दे दो। तो इस तरह से आप अपने जो अंक है वो निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अच्छा लगा फार्मूला तो आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।